अलो स्टुडेंट्स वो अपने थोड़ा कुछ टेक्निकल प्रोब्लम के वज़े से अपना टोपिक बीच में अटक गया था तो अपने इसके बाद में डिस्कस करते हैं किस पे डिस्कस कर रहेते हैं देखो डिस्ट्यूबियोशन ओप सिम्टम सिम्टम उसके साथ कंफ्यूज हो जाता है डिजीज की और अपने सही पहचान नहीं हो पाती तो उस चीज को अपने उसको मिनिमाइज करने के लिए उस चीज से अपने उसको पहले उसके बारे में पता होना चीज़े तो इसके अंदर देखो यूनिफॉर्मिटी अगर एक जैसे ल यूटरिइसन का तो यह सब चीज़ें क्या होती है की यह सब चीजें देखो प्रेक्टिकली तुम लोगों कि लाइफ टाइम काम आने व़ली चीज़े चीजें लोती है कि उसके अंदर कुछ एबाइटिक फेक्टर का काम है या फिर उसके अंदर बाइटिक फेक्टर मतलब 50 परसेंट डिजीज को डाइगनोज करने का सबसे पहला स्टेप जो होता है वो यह होता है कि फिल्ड में आप जब भी जाओ तो अपने को यह पता होना चाहिए कि स्टम नहीं दिखाई देता तो उसका कारण क्या हो सकता है ग्रीन तो आउस् अपने अपने ग्रीन हौस पोली और उसके पास-पास के जो प्लांट होते हैं उसके अंदर इससे स्पोंटों पर कोई स्टम नहीं देता या फिर जो जैसे रिज वार फरो के इंदर होता है तो उसके उपर जो प्लांट होते हैं इसका कारण क्या हो सकता है ठीक है तो इसमें देखो सिम्टम के डिस्ट्यूबिशन यह होना चाहिए कि अपने सिम्टम उसमें कैसे दिखाई दे रहें दूसरी चीज उस सिम्टम को देखने के बाद में अपने उस उसको यह भी कंटिनियूस को उपजब करते रहना चाहिए कि उस सिम्टम के अंदर आगे कंटिनियूस कुछ ग्रोथ हुई है या फिर वहीं पे रुका पड़ा है समझ रहे हो बात कि अगर जैसे पहले दिन अपने कोई सिम्टम देखा तो जो लीप थी तो लीप के उपर मान जैसे ऐसे कोई छोटा सा दबा बना था अगले दिन जब जाके देखते हैं तो दबा साइज में बढ़ा हो गया तो मतलब रूसके अंदर कुछ लिविंग एक्टिविटीज होरी है तब ही वह साइज में बढ़ा हो रहा है अगर उसके अंदर एससा कोई नहीं लीविंग उसमें काम नहीं करती तो वो उसका जो दभ्य का जो स्इप उतना ही रहा जितना अपने पहले आप़ जोग किया को यह सब चीज है अपने डिजीज डियागनोसीस के अदर इंपोर्टेंट होता है कि dc को डाइगनोसま सारी मेघळ पता होना चाहि और तो को ला किस को लेबोरेटरी की ज़रुती नहीं पड़ती अगर इन चीजों को अगर सिधा अपन प्रेक्टिकली नहीं तो अपन थियोटिकली अगर समझें इस चीज को तो भी अपने यह फूल हो सकती है ठीक है तो अब देखो यह चीजे बता दी कि यूनिफोर्मीटी होनी चीए है रहुंच भायोटिक अगर पेचेज के अंदर बीच गीच में से चक्ते दिखाई देते हैं तो उस जगह है पर भी है कंग्यों के अन्दर क्यों नीवीचन इदिए 서ॉनिक करता है प्लांट को आअल इसके देखो नजआ हो जागता है वेदर सब्सक्राएं उन Basis Council ल contenido जल ज जिए भी अपने ध्यान में पड़ती है उसके लावा इसके अंदर को चीजें जैसे ग्रीना उसके साइड के अंदर है उसकी प्लांट की रो के अंदर कहीं सिम्टम दिख रहे हैं तो यह सब चीजे अपने डिसकस कर ली कई बार क्या करते हैं अपन खेत के अंदर जब करते हैं या फिर कोई अधर इंप्लीमेंट्स होते हैं उस वज़े से पोदे की रूट को डेमेज हो गया तो वह क्या होगा दिर दिर मुर जाने लग जाएगा पूरा सूख जाएगा तो उस चीज का पता होना चाहिए अपन उस चीज को यह नहीं बोल सकते कि उसके अंदर डिजीज हो गया क्यों क्योंकि मेकेनिकली उसके अंदर कुछ इंजरी होगी तो उस वज़े से उसको एसे लक्षन उत्पन होगे तो यह सब चीजे अपने को पता होना चाहिए ठीक है इंफेक्शियस और नोन इंफेक्शियस पेक्टर का पता लगाने का आसान तरीका होता है अब इसके बाद में क्या करते है तो यह सारी के सारी मेंने जो प्रोसीजर बताया तो वह इसके अंदर डिसकस किया है पूरा लिखा हुआ इसके अंदर कि क्या क्या चीजे अपने को ध्यान रखनी चाहिए अब इसके बाद में क्या होता है कि सिम्टम मेंने जैसे बता है कि progress कर रहा है या नहीं कर रहा है तो वो सब चीजे ध्याना करें कई बार क्या होता है देखो फेट को जो फिल्ड होता है फिल्ड के किनारे पर अपने देखते हैं तो वहां पर उसके अंदर पोदा का जो किनारे वाले भाग होते हैं या फिर वहां पर दूसरी चीज या फिर कई बार हम अब क्या करते हैं। कोई एसा पेस्टिशाइड उजी कर लेते हैं। जिस वज़े से पॉदे के ऊपर इसे धबे बन जाते हैं। ठीक हैं. वो क्या चीज होती है Phyto-toxicity इसको क्या बोलते हैं। फाइयटो तॉक्सी सीटि, फाइयटो टॉक्सीटि variety वीड जल जाते हैं तो सीधी स्वात है तो वीडी साइड भी कही रेवार यूदु करते हैं तो फैसल फोदे भी जल जाते हैceğiz नहीं कुछ या करते हैं आपने जिस के पर वन्स पति जाहां पर होती है वो पूरी सब्सक्र São में करते हैं क्या करते इसे पानी के नले में या फिर सइड पर कहीं पर जब्स हो तो उसके उपर क्या होगा उसके उपर इसे दबे बनने लग जाएंगे तो वह चीजें क्या होती है एब आपने जो काम करते टाइम अपने उसके अंदर कुछ उसमें प्रोब्लम आगे तो वह बाइटिक कोज हो गया उसको पता लगाना होता है तो पहले दिन को देख लो वह बाइटिक हो सकता है अधरवाइस वह क्या होगा फाइटो टॉक्सिक एफेक्ट होगा ठीक है अब कल्चरल प्रेक्टिसेज और ग्रोविंग इनवार्मेंट का रिव्यू पता होना चीए अपने को देखो कुछ फसले ऐसी होती है जो टंप्रेचर के साथ में उसका रि पनल और लगा सकते हैं नहीं लगेगा तो वह कुछ कंडिसन्स होती है अपने को पता होना चीए कि इस फसल के लिए ये जमीन शीटेबल है या नहीं या फिर यह जगह शीटेबल एंवार्मेंट शीटेबल है या नहीं प्लस उसके अंदर पानी इरिगेशन शीटेबल एन ब्रेकिष वर्टर यूज करते हैं तो कुछ बसलें ऐसे मालो जिनके अंदर ट्वेल का पानी शूट नहीं करता कुछ ऐसे पलसे नहीं पानी है तो अपने उसे में पानी लगा देंगा तो पूरे फेत के इंदर क्या आ जाएगी विल्टिंग उजाएगी ठीक है लाइस हो ज अगर उसको प्रोपर सब फेसिलीटीज मिलने के बाद में अगर उस पर कुछ ऐसे लक्षन दिखाई देते हैं तब जाके अपने को कुछ ऐसा आइडिया होगा कि इसके अंदर एबाय टिक कारण तो नहीं है इसके अंदर कुछ बाय टिक कारण है तो उसके अंदर फंगस प्रकार से और धारना मान लेते हैं इसको डाइगनोसिस करना एक अपने क्या हो गया प्रेक्टिकली जो लेब के अंदर एक चीज में ने बताई कि जिस डिजीज को अपने डाइगनोज कर रखा है जिस पेथोजन को अपने पहचान लिया उसका अपने पास एक स्कोर हो गय अगर अपने पहली बार कोई डिजीज को देखते हैं अगर पहली बार कुछ अलग डिफरेंट टाइप का सिम्टम अपने पता चलता है तो उस डिजीज के लिए अपने उस डिजीज को पूरा उसका स्टडी करने के लिए अपने क्या करता है फाइनल डाइगनोसिस का किसी लेते हैं लेबोरेटरी की तो लेढ़ के अंदर पूरा बोसिजर फॉलो करते हैं उसका क्या-क्या मेढेड आ अपन इपणा सकते हैं उसमें सारे की सारी जब अपन उसची object के बारे में, सारे जब उसके facts जितने भी होते हैं, उसके पूरा जो इसका जितना भी उसके भारे में जितने भी information होती हैं, वो सारी सारी जब अपन collect कर लेते हैं, तो उसके बाद में अपने उसको क्या करेंगे, डीजीज को डाइगनोज करेंगे, सबसे पहले information अपने क्या थी, किस symptom कहां दिखाई दिया, soil का type क्या था, वहां पे किस परकार का condition थी, और लक्षन के साथ था, कितने दिन बाद के साथ दिखाई दिया, और लास्ट में इसमे पोदे के उपर क्या effect पड़ा, कितना percentage को नुक्सान हुआ और किस परकार से नुक्सान किया, fruit को नुक्सान किया, root को नुक्सान किया, leaf को नुक्सान किया, तो ये सब चीजे अपने को, उसमें data collect करते हैं, तो वो सब चीजे अपने पास होनी चाहिए, उसके बाद आपने को डाइगनोज करते हैं, तो डाइगनोज करने के लिए अपने क्या होता है, detect करना, symptom का पहचान करना, एक अपने clue मिल जाता है, क्या बोलते हैं, इसको एक clue मिल जाता है, अपने पास एक key मिल जाती है, कि उसके बाद आपन इसका कैसे पहचान कर सकते हैं, ठीक है, तो symptom एक कि लिवर्येटरी कंडिशन में दोर निभर्येटर के अंडर कर सकते हैं और डाइग्नोज बेसे करने का जो इनीशिल्टी जो स्टेज होती है जैसे मैंने बताया कि अपने पास जो पहले से के अंदर यह रोग करका है उस टेस्ट कर लेते हैं कोई बेक्टिरिया के लिए है तो या फिर इस पर का पाउडरी मिल्डियू जैसा शिम्टम दिखर है तो उस चीज की अपन पैचान कर लेते हैं तो यह क्या होता है बाइटिक कोजल एजेंट जो हता है उसका इनीशिल स्ट पैचान लेना देखा और उसको मैच किया कि इस परकार का स्यम्टम है या नहीं पीछली स्लाइड में जैसे डिसकस किया अपने दूसरा अगर उस तरीके से अपने पैचान नहीं कर पते है तो उसको कैसे डाइगनोज करने का तरीका होता है इंक्यूबेशन उप्लांट को इंक्यूबेट करना इसमें प्रोसीजर होता है जैसे मनों एक पेट्री प्लेट लूँगा मैं उस पेट्री प्लेट के अंदर जैसे लीव के ऊपर इंफेक्शन था तो उसकी बीट्स काट लिए चोटी-चोटी से बीट्स बना लिया इसके अंदर मैं एक स्लाइड लूँ ठीक है और इस पेट्री प्लेट के पेंदे में मैं एक ब्लोटर पेपर लगा दूँगा ठीक है ब्लोटर पेपर लगा दूँगा ठीक है ब्लोटर पेपर लगा दिया अब उसके बाद मैं क्या करूँगा इस स्लाइड पर मैं इस बीट को डालूँगा इस स्लाइड पर ब ड्रोप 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 छो भी पेतो जनहोंगा इसकी ग्रोथ हैगी तो उसको मैं इंक्यूबेट करके इस परकार से उसको फिर मैं डारेक्ट उसको क्या करूंगा उस स्लाइड को डारेक्ट माइक्रोस्कोप में रखूंग और इसका आइडेंटिफिकेशन कर लूँगा तो वो क्या हो जाएगा सीधा डाइगनोज हो जाएगा इंक्यूबेशन मेथड आइसोलेशन करना बताया भी था तुम लोगों से करवाया भी था सिंपल साफ प्रोसीज़र होता है जो बीट मेंने काटे उसको मीडिया बनाया मीडिया के उपर डालके और उस फंगस की जो ग्रो थाएगी या बेक्टिरिया जो भी पेतोजन होगा उसकी ग्रोथ हैगी उसको अपन माइक्रोस्कोप से आइडेंटिफाय कर लेते तो थो माइ टेस्ट करते हैं डाइगनोस्टिक उसको रोग कारक की पैचान के लिए बहुत सारे टेस्ट होते हैं वो कौन-कौन से अपने बात करेंगे ठीक एडाइटिकुका ऐडेंटिक और डाइटिक को जेडाइट बहुत और डाइटिक उनका डाइगनोस्टिक तेस्ट जैसे मानलो नालोग नाई नाइन्ट्रोजन की नवै इयद्सेंसी का अपने टेस्ट करते हैं फॉल्टेस्यम की डेस्ट करते हैं ॉफॉर्ट की डैसि की Mr. Fish होते हैं modern technique है और traditional पुरानी रूप तरीके से पुराने तरीके से कही से करते थे और नई टेकनिक इसमें क्या है वो भी देखते हैं modern disease technosix method में दखो क्या है पुरानी टेकनिक तो वह इसोलेशन कर लिया उसका वो सब चीजें उसके methods उसी में आते हैं पुरानी तरीके से उसको देख के पैचानना उसको लेंसे पैचा ले या या फिर इस परकार के या फिर कुछ इसके जो बेक्टिरिया के लिए टेस्ट होता है तो उसे कुछ डाई का यूज करते हैं या फिर उनके अंदर कुछ स्टेंडिंग कर लेते हैं तो यह सब चीजे और जो ट्रेडिशन जब आपने पास टेक्नोलोजी नहीं थी तो उस टाइम में जो काम चलाने वाला जो सिस्टम था तो वो ट्रेडिशनल में तर लेटेस्ट जो है अपने पास इतना डाइगनोज कर सकता है कि उसकी सपीसीज नहीं है इसके स्पीसीज किस तक इतना उसका इडेंटिफिकेशन करता है मतलब उसके जनेटिक मेक ऑप उसका जनेटिक मेक अपता का पन आयदेफाइ कर सकते हैं तो यह देखो डायेक्ट मे змेत डिन सीरोलोजी कल टेस्ट शीरम जो टेस्ट होता है यह इनफितेल में नहीं दे रखा अपने method का नाम याद रखना है ठीक है immunofluorescence और flow cytometry यह सारे के सारे direct method के अंदर molecular method के अंदर क्या होता है fluorescent in-situ hybridization यह technique होती है hybridization के अंदर इसके अंदर क्या होता है enzymes बहुत सारे enzymes कुछ die use की जाती है और antigen और जैसी परकार का antigen और antibody की जो process होती है तो उनको क्या करते कोई भी antigen को पेचानने के लिए antibody यूज करते हैं तो उसी परकार से अपन बोड़ी अपनी जो बोड़ी होती है वो भी क्या करते है दूसरी भार कर जो antigen होता उसको कोपीज बनाके और उसको marker से उसको reading करके उसको identify कर लेते हैं डीने एरेज होता है डीने के द्वारा यूज करते हैं ठीक है इंडारेक्ट में क्या होता है biomarker बेस्ट होता है बहुत सारे marker है अपने एवलेबल तो उसके द्वारा कर सकते हैं ठीक है gaseous metabolite यह कुछ procedure इसके अंदर method आते है plant metabolite से या फिर gaseous metabolite से plant properties stress based ठीक है imaging technique imaging technique photo के द्वारा imaging technique देखो क्या होता है जिससे मैं बता रहा हूं photo देखके disease को पैचाना उससे मेच करके पता लगाना और स्पेक्ट्रो स्पोकिक स्पेक्ट्रो स्कोपिक technique स्ट्रो स्कोपिक इसके द्वारा यूज कर लेते हैं अपने इसका method इसके अंदर को equipment की सहता से अपन डीजीज को identify कर लेता है तो यह सारे सारे method थे जो तो यह अपने डीजीज diagnosis हो गया ठीक है diagnosis करने के method सिद्धा सा बात अपने इसको सिर्फ symptom और sign अपने को पता होना चाहिए कि किस परकार से identification वह होता है जिसको अपन देख के पैचान लेता है visual observation लेबोरेटरी के बहुत सारे method है चार method पहले भी अपने डिसकस कर लिए और उसके बाद में यह latest कुछ टेक्निक है इनके द्वारा भी अपन पेथोजन को डाइगनोज कर सकते हैं और पेथोजन को अपन डिटेक्ट कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं सिम्टम से पता लगा सकते हैं कि इसके अंदर कौन सा रोग करकोगा तो यह अपना एक टोपिक हो गया disease diagnosis का तो इसके अंदर important यह है कि disease diagnosis के अंदर जितने भी मैंने नाम लिये देंपिंग ऑफ पाउडरे मिल्डियू, डाउनी मिल्डियू, साइन, सिम्टम, डिजीज, डिसोडर तो यह सब चीज इनकी डेफिनेशन पता होने चाहिए पहले की पड़ी हुई है तुम लोगों को एक मैनुवल प्रवाइड के आता है तो उसके अंदर सारे के सारे सिम् के अंदर तो उसको कैसे डाइगनोज करें उसको कैसे अइडेंटिफाई करते हैं पेथोजन को कैसे अइडेंटिफाई गाते हैं आज के लिए बस इतना ही थेंक यू